ये कहानी एक ऐसी शख्सियत की है जिसने स्कूटर पर सवार बारिश में भीगते और धूप झेलते हुए मध्यम वर्गीय परिवार की चिंता की, माता पिता के बीच दबे बच्चे की पीड़ा का ख्याल किया, फिर इजाद की वो कार जिसने भारतीय बाजार का नक्शा ही बदल कर रख दिया। ये कहानी उस किरदार की है जो एक विदेशी कंपनी के पास अपना ड्रीम प्रोजेक्ट लेकर गया। कंपनी ने उसके आइडिया को सिरे से नकार दिया। बात एहसान लादने तक आ गई। इस बात से उस किरदार का मन टूटा, पर जो नहीं टूटा वो था हौसला, जो नहीं बिखरा वो था सपना। उस किरदार ने अपने जर्जर आइडिया पर मेहनत की मोटी परत चढ़ाई, उसे अपने श्रम के पसीने से सींचा, फिर उसी विदेशी कंपनी को एक्वायर किया और कंपनी वालों ने उससे कहा, ये आपका हम पर एहसान है। जिस इंसान के फाइव स्टार होटल्स में कुत्तों के प्रवेश पर कभी कोई पाबंदी नहीं रही, जिस इंसान को इंसानों ने भले न समझा पर उसके दो पालतू कुत्ते जरूर समझते थे, जिस इंसान की सादगी के कायल फ्लाइट अटेंडेंट से लेकर बड़ी बड़ी इमारतों के दरवाजे खोलने वाले दरबान तक थे, जिस इंसान ने फाइल और सामान उठाने के लिए कोई डायरेक्ट असिस्टेंट नहीं रखा और हमेशा अपना फोन खुद उठाया, बिजनेस की दुनिया का वो legend जिसे प्रेम तो हुआ पर भारत और चीन की जंग की वजह से परवान नहीं चढ़ पाया। जब किसी ने उससे पूछा, आप खुद को कैसे याद किया जाना चाहते हैं, जवाब में उस legend ने कहा, someone who makes the difference. अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि ये सरल, सहज, ईमानदार और खुददार परिचय है ratan tata का। 9 अक्टूबर 2024 को उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। तिरंगे में लिपटकर राजकीय सम्मान के साथ उनकी अंतिम विदाई हुई। आइए जानते हैं कि क्यों ratan tata आम होकर भी खास थे, क्यों हर देश में एक ratan tata होने ही चाहिए। उन्नीस सौ बासठ में एक सर्वे किया गया। इंडियन एयरलाइंस के कर्मचारियों से पूछा गया कि दिल्ली से मुंबई के बीच फ्लाइट्स में किस यात्री ने उन्हें सबसे ज्यादा प्रभावित किया। लगभग हर इंसान का जवाब था ratan tata. Ratan Tata अपने दौर के इकलौते वीआईपी थे जो ज्यादातर अकेले ही चलते थे। उनका बैग और फाइल्स उठाने के लिए कोई असिस्टेंट तक नहीं होता था। फ्लाइट जैसे ही टेक ऑफ करती थी वो अपना काम शुरू कर देते थे। सफर के दौरान वो बाकी वीआईपीज की तरह बहुत ज्यादा मांग नहीं करते थे। ब्लैक कॉफी मंगाते थे और उसके बाद कुछ नहीं कहते थे। यदा कदा कॉफी नहीं भी मिली तो उन्होंने इस बात को लेकर कभी कोई शिकायत नहीं की। ratan tata के दोस्त उन्हें नखरा नहीं करने वाले एक सभ्य इंसान की तरह पहचानते और याद करते हैं। उनसे मिलना भी बहुत कठिन नहीं था, बशर्ते मिलने वाले के पास ठोस वजह हो। वो अपना फोन भी खुद ही उठाते थे। दुनिया के एक बड़े बिजनेसमैन का ऐसा करना न तब सामान्य बात थी और न ही आज है। ratan tata अपने तौर तरीकों से सरल तो थे, पर जिद्दी और स्वाभिमानी भी थे। उनका ये गुण पारिवारिक था जो उन्हें अपने पिता नवल टाटा से मिला था। अगर ratan tata किसी जूनियर से बात कर रहे होते और कोई सीनियर ऑफिसर आ जाता तब Ratan Tata उस ऑफिसर को इंतजार करने के लिए कहते। उनकी नज़र में सभी बराबर थे, सभी की अपनी अहमियत थी। बीबीसी में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक मशहूर बिजनेसमैन और लेखक suhel seth कहते हैं, 6 फरवरी 2018 को ब्रिटेन के प्रिंस चार्ल्स बर्मिंघम पैलेस में Ratan Tata को Rockefeller Foundation life time achievement award देने वाले थे। अवार्ड सेरेमनी से कुछ ही घंटे पहले Ratan Tata ने ऑर्गेनाइजर्स से ये कहा कि वो नहीं आ सकते हैं क्योंकि उनके कुत्ते की तबीयत खराब हो गई है। जब प्रिंस चार्ल्स को ये बात पता चली तो उन्होंने खुश होकर कहा, ये होती है असली मर्द की पहचान। जर्नलिस्ट गिरीश कुबेर tata अपनी किताब the Tatas how a family built a business and a nation में लिखते हैं, Ratan Tata के पास दो कुत्ते थे, दोनों जर्मन शेफर्ड, टीटो और टैंगो। वो दोनों से बेहद प्यार करते थे। इन दो के अलावा Ratan Tata के पास अनुमति के बगैर कोई नहीं आ सकता था। ऐसा माना जाता था कि बतौर इंसान अगर Ratan Tata को कोई अच्छे से समझता था तो वो उनके पालतू कुत्ते ही थे। सिर्फ पेट्स ही नहीं, उनका लगाव स्ट्रीट डॉग से भी इतना था कि जब वो अपने ऑफिस में bombay house पहुंचते तो आसपास के सभी कुत्ते उन्हें घेर लेते थे और लिफ्ट तक उनके साथ जाते थे। ये कुत्ते अक्सर bombay house की लॉबी में टहलते हुए भी देखे जाते थे, जबकि कोई और परमिशन के बिना वहां दाखिल नहीं हो सकता था। महज 21 साल की उम्र में Ratan Tata Tata Group के चेयरमैन बने थे। उनकी जिंदगी के तीन फैसले ऐसे थे जो पूरी दुनिया के अखबारों में हेडलाइंस बने थे। पहला किस्सा है साल 2000 का। ब्रिटिश की फेमस चाय कंपनी थी Tetley, जिसे Tata Tea ने 450 बिलियन यूएस डॉलर में एक्वायर किया था। ये किसी Indian company के सबसे बड़े एक्विजिशंस में एक था। 2007 में Tata Steel ने 6.2 बिलियन पाउंड में यूरोप की दूसरी सबसे बड़ी स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी Corus को एक्वायर किया था। ये भारत की स्टील इंडस्ट्री में अब तक की सबसे बड़ी डील थी। फिर आती है तीसरी और सबसे हाइप्ड डील। Tata Motors ने 2.3 बिलियन यूएस डॉलर में Jaguar और Land Rover को एक्वायर किया था। बहुत से लोग Tata Group के इस फैसले को संदेह की नज़रों से देख रहे थे, पर अंत में ये सफल निर्णय साबित हुआ। इसके चलते Tata Motors को ग्लोबल automobile market में सम्मान और पहचान मिली। global brand बनने के साथ साथ Ratan Tata की कंपनी ने देश के ग्राहकों को कभी साइडलाइन नहीं किया। ठीक एक साल बाद 2009 के दिल्ली ऑटो एक्सपो में पीपल्स कार नैनो पेश की गई। इसकी कीमत थी एक लाख रुपए। इसका टारगेट ऑडियंस भी तय था, जिस मिडिल क्लास के लिए कार एक लग्जरी एंटिटी हुआ करती थी, सपना थी, उसे Ratan Tata के विजन ने यथार्थ के धरातल पर उतारा। नैनो की लॉन्चिंग के बाद Ratan Tata ने सोशल मीडिया पर किए गए एक पोस्ट में लिखा, मैं खाली समय में डूडल बनाते समय सोचता था कि अगर मोटरसाइकिल को ही ज़्यादा सुरक्षित बना दिया जाए तो कैसा रहेगा।
ये सब सोचते हुए मैंने बहुत सी कार्स का डूडल बनाया जो बग्घी जैसी नजर आती थी, लेकिन उनमें दरवाजे तक नहीं थे। फिर मैंने सोच लिया कि ऐसे लोगों के लिए कार बनानी चाहिए। वहां से tata nano अस्तित्व में आई, ऐसी कार जो हमारे आम लोगों के लिए थी, या हमारे लोगों का मतलब देश की उस जनता से है जो कार के सपने देखती है पर कार खरीद पाने में सक्षम नहीं है। इन सबसे पहले ratan tata की जिंदगी में एक और ऐसी घटना हुई जिसके बाद लिए गए फैसले से बहुत कुछ बदल गया। उन्नीस सौ अट्ठानवे में Tata Motors अपनी पहली पैसेंजर कार indica लेकर आई। ये भारत में डिजाइन की गई पहली कार थी। ये ratan tata का ड्रीम प्रोजेक्ट भी था और इसके लिए उन्होंने काफ़ी मेहनत भी की थी। शुरुआत में इस कार को बाजार से उतनी अच्छी प्रतिक्रिया नहीं मिली जितनी उन्होंने सोची थी। हालात कुछ ऐसे हो गए कि Tata Motors को घाटा होने लगा। कंपनी को इतना नुकसान हुआ कि लोग कंपनी बेचने का सुझाव देने लगे। न चाहते हुए भी ratan tata ने इसकी तैयारियां शुरू कर दी थीं। फिर वो अपनी कंपनी बेचने के लिए यूएस की automobile company ford के पास गए। ratan tata और ford के मालिक bill ford के बीच घंटों बातचीत हुई। मीडिया रिपोर्ट्स बताती हैं कि मीटिंग में बिल रतन के साथ बहुत वेलकमिंग नहीं थे। अंत में उन्होंने ratan tata से कहा, अगर आपको जिस बिजनेस की जानकारी नहीं है उसमें आपने इतना पैसा क्यों लगा दिया? अगर हम ये कंपनी खरीदते हैं तो हम आप पर एहसान करेंगे। ये बात ratan tata को बहुत बुरी लगी। अपमानित महसूस करते हुए उन्होंने डील कैंसिल कर दी और वापस चले गए। समय बीता, काम चलता रहा, पर ratan tata इस बात से उबर नहीं पा रहे थे। जब वो समझ गए कि ये बात उनके जहन से नहीं जाएगी, तब उन्होंने फैसला किया कि वो अपनी कंपनी नहीं बेचेंगे और इसे एक वेल एस्टैब्लिश्ड automobile brand बनाएंगे। Tata Motors ने रिसर्चर्स की एक टीम तैयार की, नए सिरे से मार्केट को समझना शुरू किया, एक बार फिर tata indica को लॉन्च किया, जिसके बाद tata indica ऐसा प्रोडक्ट बनी जिसे कोई भुला नहीं सकता। इसी दौर में ford कंपनी का डाउनफॉल शुरू हुआ। 2008 तक कंपनी दिवालिया होने की कगार पर पहुंच गई। ratan tata को यह बात पता चली कि ford कंपनी की हालत अच्छी नहीं है। तब उन्होंने ford की लग्जरी कार Land Rover और Jaguar बनाने वाली कंपनी JLR को खरीदने का प्रस्ताव रखा। ford कंपनी इस पर राजी भी हो गई। कंपनी से जुड़े लोग भारत आए और ratan tata के bombay house में मीटिंग हुई। लगभग 2.3 अरब डॉलर में डील फाइनल हुई। किसी जमाने में bill ford ने ratan tata से कहा था, हम आप पर एहसान कर रहे हैं, लेकिन इस पड़ाव पर bill ford को ratan tata से कहना पड़ा, आप हमारी कंपनी खरीद कर हम पर एहसान कर रहे हैं। ratan tata का ये कदम ऐतिहासिक था। उनकी जगह कोई और होता तो शायद कहानी का अंत ऐसा नहीं होता, लेकिन उन्होंने अपने हिस्से का जवाब अपने कर्म से दिया, ऐसा जवाब जो इतिहास के पन्नों में हमेशा दर्ज रहने वाला है। देश के करोड़ों घरों की रसोई में इस्तेमाल होने वाले नमक से लेकर आसमान में उड़ने वाले हवाई जहाजों तक ratan tata ने तमाम सेक्टर्स पर एक तरफा राज किया है।
आज भी ट्रक ड्राइवर्स अपनी गाड़ी के पीछे ओके tata लिखवाते हैं। एक तरह के भरोसे का भाव कि ट्रक tata का है, इसलिए सब कुछ ओके है, इस पर भरोसा किया जा सकता है। Ratan Tata देश के पहले ऐसे इंसान थे जिन्होंने F sixteen Falcon fighter jet उड़ाया था। इसी तरह Ratan Tata ने बेंगलुरु में एक एयर शो में F sixteen block fifty fighter jet उड़ाया था, जिसकी स्पीड साउंड से भी तेज थी। उनहत्तर साल के बिजनेस टाइकून को फाइटर जेट उड़ाते देखना लोगों के लिए हैरान करने वाला नजारा था। ऐसे तमाम शौक के बावजूद वो कभी लोगों का ख्याल करना नहीं भूले। 2020 में जब देश कोरोना की महामारी झेल रहा था, तब Ratan Tata ने लगभग 1500 करोड़ रुपए का दान किया था। खुद की जान दांव पर लगाकर लोगों की जान बचाने वाले डॉक्टर्स के लिए उन्होंने रहने की व्यवस्था अपने लग्जरी होटल्स में की थी। अपने मददगार मिजाज के अलावा Ratan Tata अपनी निजी जिंदगी को लेकर दो बार सुर्खियों में रहे, या कहा जाए उन्हें जीवन में दो बार प्रेम हुआ, लेकिन अफसोस दोनों किसी मुकाम तक नहीं पहुंच पाए। पहला किस्सा तब का है जब Ratan Tata लॉस एंजल्स की एक कंपनी में काम करते थे। तभी उन्हें एक अमेरिकी लड़की से प्यार हुआ। वो शादी करने ही वाले थे कि उसके पहले ही दादी के बुलाने पर उन्हें भारत वापस लौटना पड़ा। उन्हें लगता था कि वो जिस लड़की से प्यार करते हैं वो उनके कहने पर भारत आ जाएगी, पर ऐसा हुआ नहीं। उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन की सेना के बीच जंग हो रही थी। इसकी वजह से लड़की के घर वालों ने उसे भारत आने से साफ मना कर दिया। फिर उनका रिश्ता भी टूट गया। दूसरी बार Ratan Tata की मोहब्बत के किस्से चर्चा में आए जब उनका नाम simi garewal नाम की एक्ट्रेस से जुड़ा। simi garewal ने खुद इस पर कई बार बात की है। वो Ratan Tata को जेंटलमैन कहती थी। दोनों काफी समय तक साथ थे। दोनों को अक्सर साथ देखा जाता था, जिसके चलते उनके रिश्ते की चर्चा भी होती थी। दोनों शादी भी करना चाहते थे, पर वो कभी हो नहीं पाई। तो ये था देश और दुनिया के legend business tycoon ratan tata की जिंदगी के कुछ पन्ने। सभी पन्ने पलटने चले तो शायद सालों गुजर जाएं। वो देश के लिए क्या थे, इसे जितनी बार कहा और समझा जाए वो कम ही होगा। बेशक उन्होंने देश के लिए जितना किया उसे कभी भुलाया नहीं जा सकता है। हर देश में एक Ratan Tata होने ही चाहिए, जितने खूबसूरत, जितने सहज, उतने ही अद्भुत।